जय हिंद। आज हम डिस्कस करेंगे HP police daily mix GK का क्लास 15। इस वीडियो में टॉप 15 प्लस क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे जो कि हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अगर आपने अभी तक Vijaypath defence education YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। हमारा ये मिशन 2021 रहेगा जिसमें आपको एचपी पुलिस एग्ज़ाम क्रैक करना ही है। हम डेली की मिक्स जीके की वीडियो में टॉप 15 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जिसमें हिमाचल पुलिस और अदर एग्ज़ाम जो हैं हिमाचल के वो सारे के सारे कवर अप होते हैं। इस वीडियो में हम हिमाचल जीके, इंडिया जीके और जनरल साइंस के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना है। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम को। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और books. So 100% sure success के लिए आप Vijaypath Defence Education में अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, रोहतांग दर्रा किस जिले में स्थित है? तो रोहतांग पास जो है हमारा ये हिमाचल के किस जिले में स्थित है? तो ये हमारा पड़ता है जिला कुल्लू में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए हिमाचल जीके का। नेक्स्ट वन है जनरल साइंस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्षा को मापने का यंत्र क्या है? तो वर्षा को मापने का यंत्र जो है उसको बोला जाता है रेन गोग। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश का सबसे ऊंचा पुल किस नदी पर बना है? तो हिमाचल प्रदेश का जो सबसे ऊंचा पुल है ये बनाया गया है सतलुज नदी पर। अगर पुल की बात करते हैं तो ये पुल है कंदरोर पुल जो कि सतलुज नदी के ऊपर बना है और ये हमारा बना है बिलासपुर जिला में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सतलुज नदी की बात करें तो हिमाचल में मुख्य पांच नदियां बहती हैं जिसमें से एक हमारी नदी सतलुज भी है और हिमाचल की सबसे बड़ी नदी या सबसे लंबी नदी की बात करें तो वो हमारी कौन सी है? वो है हमारी सतलुज नदी। नेक्स्ट वन है, धारटी किस जिले की बोली है? तो धारटी जो है ये मुख्यतः बोली जाती है जिला सिरमौर में। जैसे कांगड़ी भाषा जो है ये जिला Kangra में मुख्यतः बोली जाती है, मंडियाली डिस्ट्रिक्ट मंडी की भाषा है और धारटी जो है ये मुख्यतः बोली जाती है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिरमौर से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर बनने वाले हैं। जैसे फर्स्ट मैं बात करता हूँ, रेणुका झील जो है ये हमारी पड़ती है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में।
और दूसरे नंबर पे अगर मैं बात करूँ तो सिरमौर में जो है वो सबसे ज़्यादा अदरक उगाया जाता है। पूरे हिमाचल की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा अदरक जो है ये सिरमौर ज़िला में उगाया जाता है। काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन जो हैं वो आपके H P S S C और हिमाचल एग्ज़ाम के लिए पूछे जाते हैं। नेक्स्ट वन है, राजनीति एक शतरंज किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो राजनीति एक शतरंज जो है ये शांता कुमार जी के द्वारा लिखी गई है, जो कि पूर्व में हिमाचल के मुख्यमंत्री भी रहे हैं और Kangra चंबा के सांसद भी रहे हैं, लोकसभा सांसद भी ये रह चुके हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ से बनता है। शांता कुमार जी हैं ये जिला Kangra से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश के पहले चीफ मनी चीफ कमिश्नर कौन थे? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए ये। हिमाचल प्रदेश के पहले चीफ कमिश्नर जी का नाम था N C Mehta. Next one है, हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू की गई थी? तो हमारे हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री जनधन योजना जो कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है आ, बैंकों में अकाउंट खुलवाने की, तो ये हिमाचल में स्टार्ट की गई थी 28 अगस्त 2014 को। मोदी सरकार के आने के बाद काफ़ी सारी स्कीमें जो हैं वो नई लॉन्च की गई हैं या फिर पुरानी स्कीमों को ही उनको रीनेम करके दोबारा से रिन्यू करवाया गया है। तो स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट बनता है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल के किन जिलों में मुख्य रूप से चाय उगाई जाती है? तो हिमाचल के ऐसे कौन से ज़िले हैं जहाँ पर मुख्य रूप से चाय की खेती की जाती है? तो वो दो ही ज़िले हैं हमारे, Kangra और मंडी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Kangra मंडी से एक और मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे बता दूँ, Kangra और जो हमारा ज़िला मंडी है उसको हाल ही में उनकी जो भाषा है कांगड़ी और मंडियाली भाषा जो है उसको गूगल में शामिल किया गया है। मतलब हम जो कीबोर्ड से लैंग्वेज टाइप करते हैं हिंदी इंग्लिश, उसमें जो है वो अब Kangra की कांगड़ी भाषा और मंडी की मंडियाली भाषा भी शामिल हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या रखा गया है? इस, इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही बनाए गए हैं। अगर आपने अभी तक हमारी पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर आई बटन के ऊपर जो है आप वहां पर क्लिक करके इनको देख सकते हैं। फिरोज शाह कोटला का नया नाम क्या रखा गया है? ये हमारा स्टेडियम क्रिकेट का मैदान है जो कि दिल्ली में स्थित है और इसका नया नाम रखा गया है अरुण जेटली स्टेडियम। हाल ही में एक मोदी प्रधानमंत्री मोदी जी के नाम पर भी एक स्टेडियम का नाम रखा गया है। आपको बताना है कि वो कौन से स्टेट में स्थित है। नेक्स्ट वन है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य जो है ये महाभारत को बोला जाता है।
महाभारत की बात करें तो इसका अन्य नाम, इसका अन्य नाम जो है वो है हमारा जय संहिता। जय संहिता जो है ये किसका अन्य नाम है? ये है हमारा महाभारत का अन्य नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पर स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है ये हमारा स्थित है हेग, नीदरलैंड में। नीदरलैंड में जो है वो हमारा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है वो हमारा स्थित है। इसकी स्थापना की बात करें कि मतलब कि इसकी एस्टेब्लिशमेंट, एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, तो 3 अप्रैल 1946 को जो है वो इसकी एस्टेब्लिशमेंट की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहिंसा का पुजारी और राष्ट्रपिता किसे जाना जाता है? अहिंसा का पुजारी और राष्ट्रपिता पूरे भारतवर्ष में जाना जाता है महात्मा गांधी जी को। महात्मा गांधी जी के काफ़ी सारे नाम हैं। अहिंसा का पुजारी इनका निकनेम है, राष्ट्रपिता इनको जाना जाता है, बापू के नाम से इनको जाना जाता है, अर्धनंगन फकीर के नाम से भी इन्हीं को ही जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ओजोन का रंग कैसा होता है? ओजोन का जो रंग है वो होता है हमारा हल्का नीला। जनरल साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओजोन हमें नहीं दिखाई देती है। ओजोन के फॉर्मूले की बात करूं तो ओ थ्री जो है वो हमारा ओजोन का फॉर्मूला होता है और ओ टू जो है ये हमारी ऑक्सीजन गैस होती है। तो ओजोन का रंग जो है वो मोस्टली हल्का नीला है, लेकिन ये हल्का नीला कब होता है? अगर ये समताप मंडल है, मतलब कि अगर ये स्ट्रेटोस्फीयर में है तब तो इसका रंग जो है वो लाइट ब्लू करके हमें शो होगा, लेकिन अगर ये उससे ऊपर है, मतलब कि ये समताप मंडल में नहीं है, तो इसका कोई भी रंग नहीं होता, मतलब ये कलरलेस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरज ताल झील हिमाचल के किस जिले में है? सूरज ताल झील जो है ये हिमाचल के लाहौल स्पीति ज़िले में पड़ती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूरज ताल झील जो है ये हिमाचल की सबसे ऊंची झील है जो कि डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में पड़ती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमाचल की सबसे ऊंची झील का नाम भी क्या है? सूरजताल झील है। और लाहौल स्पीति में ही सूरजताल झील के साथ साथ चंद्रताल झील भी वहाँ पर पड़ती है। दो झीलें हैं हमारी, फर्स्ट वन है चंद्रताल और एक है हमारी चंद्रनाहन। अगर चंद्रताल की बात करें तो वो है हमारा लाहौल स्पीति में, और चंद्रनाहन की बात करें तो वो हमारा पड़ता है शिमला में। चंद्रनाहन जो है वो हमारा पड़ता है शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, हिमाचल प्रदेश में आर्य किस नाम से जाने जाते थे? तो हिमाचल प्रदेश में आर्यों को कुलिंद के नाम से जो है वो जाना जाता था। मतलब आर्यों का पुराना नाम जो है वो हिमाचल में कुलिंद रखा गया था, उनके नाम से इसको जाना जाता था। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर ज़रूर फॉलो करें, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें जिसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर, पीडीएफ्स स्टडी मटेरियल, HPG के नोट्स और सारे के सारे जॉब अलर्ट आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर इसकी पीडीएफ अगर आपको लेनी है उसके लिए भी आपको हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसमें आपको डेली के करंट अफेयर और साथ में हिमाचल पुलिस जीके की पीडीएफ उसमें प्रोवाइड करवाई जाती है। तो व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें। हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच भी स्टार्ट हो चुका है और साथ में आपके लिए ये मिशन रहेगा 2021। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और Vijaypath defence education YouTube channel को सब्सक्राइब करें। जल्दी ही मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।